नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं पाटलिपुत्र की पॉलिटिक्स, मैं हूं परवीन शेख। बिहार की सियासत में इस वक्त भूचाल आया हुआ है। दरअसल Tejashwi Yadav पर एक और घोटाले का आरोप लगा है। यह आरोप JDU के मुख्य प्रवक्ता Neeraj Kumar ने लगाया है। Neeraj Kumar के मुताबिक Tejashwi Yadav ने वेतन घोटाला किया है। Neeraj Kumar की माने तो तेजस्वी ने हलफनामे में अपना वेतन ग्यारह हजार आठ सौ बारह रुपए पचास पैसे क्यों बताया, जबकि विधायकों और एमएलसी का वेतन चालीस हजार रुपए से ज्यादा है। जहां नेताओं का वेतन बढ़ रहा है तो वहां Tejashwi Yadav अपना वेतन घटा रहे हैं। इस खबर की पूरी डिटेल हम आपको देंगे, लेकिन इस बीच बिहार के स्वास्थ्य मंत्री की सोशल मीडिया पर जमकर किरकिरी हो रही है। दरअसल बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे 19 October को एक दिन के दौरे पर begusarai पहुंचे थे और इसी दौरान उन्होंने कई कार्यक्रमों के साथ सदर अस्पताल का इंस्पेक्शन किया, जहां मंत्री जी के सिर पर शू कवर पहनाई गई, जिसकी तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं। बस यही तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। इससे अस्पताल की व्यवस्था पर सवाल उठ रहे हैं, तो वही स्वास्थ्य कर्मियों की लापरवाही भी साफ नजर आ रही है। तो क्या है तेजस्वी का नया घोटाला और कैसे बिहार के हेल्थ मिनिस्टर की हो रही है फजीयत, इसी पर चर्चा के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
लालू परिवार अपने घोटालों के लिए तो ही जाना जाता है, लेकिन उपचुनावों के बीच एक और घोटाला।
देखिए, ये आरोप JDU की तरफ से लगाया गया टेक्निकल आरोप है। वेतन घोटाला बताया जा रहा है। वापस लौट रहे हैं रांची से खाली हाथ। कल तक तो बड़ी जोर शोर से कहा जा रहा था कि 18 सीटें हमने तय कर ली है जहां हम भारतीय जनता पार्टी को अकेले हरा सकते हैं, लेकिन ठन ठन गोपाल खाली हाथ वापस लौट रहे हैं और उनके स्वागत के लिए JDU ने एक नया सुगुफा छोड़ा है। सही बात है भाई, आप हलफनामा इस तरह के कैसे दे सकते हो? वेतन विधायकों का चालीस हजार रुपए पर मंथ है और आपने जो दिया है उस हिसाब से आपका ग्यारह हजार समथिंग समथिंग जो है वो बन रहा है। तो ये सारी चीजें अपने आप में बताता है कि इस देश में कानून जो है वो बड़ा लुंजपुंज है। नेता कुछ भी कर गुजर जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने लोन भी दिखा रखा है, लोन कैसे आपको मिल जाएगा अगर आपकी जो है आय जो है वो ग्यारह हजार है, मिनिमम वेज से भी कम है। तो कई सारी चीजें हैं। तो खैर इस तरह का घोटालाबाजी तो होता ही रहता है। अब कोई बता रहा था कि जो हलफनामा दोनों भाइयों ने दिया, तेज प्रताप और तेजस्वी, सब लोग जानते हैं तेज प्रताप बड़े भाई हैं, तेजस्वी छोटे हैं, लेकिन कागजों के ऊपर हलफनामे में Tejashwi Yadav बड़े हैं और तेज प्रताप छोटे हैं। तो ये हिंदू बिहार के अंदर कुछ भी पॉसिबल है, अजब गजब चीजें चल रही है। मंगल पांडे की बात पे मैं आऊंगा, लेकिन कुछ बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं पटना के अंदर। एक तो चिराग पासवान ने मीटिंग बुलाई, उनको लग रहा है कि उनको बड़ा कम आंका गया, बीजेपी ने झारखंड में एक सीट थमा करके हमें रुसवा किया है। दूसरी परेशानी यह है कि हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने रिजर्वेशन में कोटा के अंदर कोटा डाल दिया, जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था। अब चिराग पासवान को लग रहा है कि बड़ी दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि इस कोटा के अंदर कोटे के चक्कर में ये तो मांझी साहब समर्थन में आ गए हैं। वो कह रहे हैं कि दलितों का सारा हिस्सा जो है, अमीर दलित जो है वही चट कर जाते हैं, जिनको रिजर्वेशन मिलना चाहिए उनको मिल नहीं पा रहा है। रामविलास पासवान की पूरी ताकत वो कम हो गई जब नीतीश बाबू ने दलित और महादलित में बाइफरकेट कर दिया। Tejashwi Yadav कोटा के अंदर कोटा उसके खिलाफ है। अगर नीतीश कुमार तो ऐसे व्यक्ति है कि जाते जाते कहीं कोटा के अंदर कोटा लागू करवा दिया तो एक और टेंशन चिराग पासवान के लिए। लेकिन नीतीश बाबू भी परेशान चल रहे हैं। परेशान इसलिए चल रहे हैं, कल रात कोई बता रहा था कि वैसे तो JDU दफ्तर जाते नहीं है वो, रात में संजय झा के साथ जो है वो गए और उन्होंने भी बैठक बुलाई है 28 तारीख को, जहां मेजर फैसले लिए जाएंगे। और जब भी इस तरह की बैठक होती है नीतीश बाबू कुछ ना कुछ बड़ा फैसला जरूर करते हैं। एक बड़ी समस्या, क्या डिस्कशन चल रहा है, उनको भी लग रहा है कि झारखंड के अंदर जो है, मतलब तीन बड़ी पार्टियां बिहार के अंदर जो है, चाहे वो Tejashwi Yadav लालू यादव की पार्टी RJD हो, चाहे वो चिराग पासवान हो, चाहे वो नीतीश बाबू हो, झारखंड में जो चुनाव हो रहा है इनके गठबंधन के पार्टनर्स ने ही इनकी हैसियत नाप के रख दी। मतलब हमारा जो लीडर है बिहार में, बड़े बड़े लीडर, उनकी बिहार के बाउंड्री के बाहर कोई हैसियत नहीं है।
तो बिहार में ही लगिए आप लोग, बिहार में ही काम कीजिए। ये ज्यादा महत्वाकांक्षी जो है वो होना सही है, लेकिन हकीकत का भी सामना करना जरूरी है। तो ये बैठकों का दौर चलेगा, Tejashwi Yadav लौटेंगे तो अपना बिहार में भी वो तय करेंगे कांग्रेस पार्टी को कितना क्या देना है, नहीं देना है। तो ये तो राजनीति जो है अंदर ग्रम्बलिंग शुरू हो गई, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि लोग जनता से ज्यादा अपनी राजनीतिक साख के बारे में चिंतित होते हैं। पिछले एक डेढ़ महीने से कोई फैसला समझ में नहीं आ रहा है कि बिहार की जनता के बेहतरी के लिए ये सब किया गया हो। सबको राजनीति करनी है, तो राजनीति करनी है तो ओवैसी साहब ने भी नॉक किया है। अभी चार उपचुनाव जो हो रहे हैं
जी,
वहां दो कैंडिडेट की घोषणा होगी, दो की और घोषणा होगी। ये एमआईएम की तरफ से मुस्लिम उम्मीदवार खड़े किए जा रहे हैं। अब ये रोना धोना चालू हो जाएगा कि बीजेपी की B party, B, B team है, बी टीम है, कि ओवैसी जो है मुसलमानों के वोट को काटने के लिए जो है वो,
यूपी में शुरू हो चुका है।
तो ये हमने कहा था कि जब हरियाणा का चुनाव हुआ था तब ओवैसी साहब ने क्या बयान दिया था कि भाई हम तो हरियाणा नहीं गए, फिर क्यों हार गए?
अभी मीरापुर सीट से ओवैसी कैंडिडेट जो कांग्रेस की टिकट चाहते थे, लेकिन कांग्रेस को तो कोई टिकट, अ, सीट, सीट दी नहीं गई है, तो उसके बाद, अ, कांग्रेस ओवैसी की तरफ से
वो हर जगह होगा। तो आप देखिए कितना अस्त व्यस्त है, किसी को जनता के बारे में कोई चिंता नहीं है, सबको अपनी पार्टी, अपना साख, अपनी राजनीति और वो उस, उस चक्कर में है,
सत्ता तक जुगत लगाने की पूरी कोशिश।
और कुछ लोग जो मंत्री बन जाते हैं, ऐसा ऐसा काम हो जाता है कि देख के हंसी भी आती है। भाई जूते का कवर है, मंत्री जी मंगल पांडे जी आप स्वास्थ्य मंत्री हैं, जूते जब आदमी जब किसी ऑपरेशन थिएटर में जाता है या आईसीयू वगैरह में जाता है तो एक तो किट पूरा पहना जाता है,
जी,
तो वैसे कई जगहों पे जूता उतार के अंदर जाया जाता है ताकि इंफेक्शन ना हो। लेकिन अगर जूता नहीं उतारना है तो उसके लिए कवर होता है, ठीक। अब कोई स्टाफ आया, जूते की कवर दे गया, अब पहनाया वो या नहीं पहनाया, लेकिन तस्वीर में यह दिख रहा है कि वो जूते का कवर सिर पर टोपी की तरह इस्तेमाल हो रहा है। अब शो कॉज नोटिस डाला गया है। भाई शो कॉज नोटिस क्यों डाल रहे हो बेचारे को? इसमें स्टाफ की क्या गलती है? इसमें स्टाफ की क्या गलती है? आपकी बेइज्जती हो रही है, किसी की नौकरी खा लेंगे आप?
आप किस बात के लिए शिक्षा स्वास्थ्य मंत्री हैं? इसका मतलब है कि आप कायदे से कभी किसी जगह पे इंस्पेक्शन करने नहीं गए, अदरवाइज आपको उस ब्लू रंग के शू कवर को आप पहचान लिए होते।
बिल्कुल।
तो ये तो मजाक उड़ रहा है। और इतने बड़े लीडर हैं आप, बिहार में भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष भी रहे आप, बड़े बड़े मंत्रालय के आप जो है वो मंत्री भी रहे, और बीजेपी के लोग कहते हैं कि बड़ा साख है आपका नड्डा साहब के साथ, दिल्ली में आपकी बात सुनी जाती है। तो ये जो इन्वेस्टिगेशन कराया जा रहा है ये सब कोई बात नहीं, हो जाता है कभी-कभी, किसी की नौकरी चली जाए ये ठीक बात नहीं है, गलती आपकी है, आप स्वास्थ्य मंत्री हैं, आपको स्वयं मालूम होना चाहिए इंस्पेक्शन करने क्या गए थे। तस्वीर में तो डॉक्टर्स नजर आ रहे हैं, वहां पे तो कोई किट पहना हुआ नजर नहीं आ रहा है। अगर आपको चेक करना था, आप जा रहे हैं इंस्पेक्शन के लिए, सबसे पहले आपको ही पूछना चाहिए था कि कहां है हमारा किट, डॉक्टर्स क्यों नहीं पहने हुए हैं। तो ये तो जो इंस्पेक्शन करने जा रहा है उसको ही जब मालूम नहीं है तो दूसरे को दोष देने से क्या फायदा है। वो खबर आ रही है कि भाई इन्वेस्टिगेशन कर दिया गया, जांच के आदेश दे दिए गए, एक दो लोगों को सस्पेंड कर दिया जाएगा। किस बात के लिए? गलती आपकी, आपको चीजें मालूम नहीं, आपने कभी ढंग से इंस्पेक्शन किया नहीं और इस तरह की तस्वीरें आ गई तो आप किसी गरीब की नौकरी खाने के लिए आप इन्वेस्टिगेशन करवा रहे हैं। तो ये सारी चीजें हैं। बिहार में जब तक इस तरह के एलिमेंट राजनीति में रहेंगे, है एक आदमी है वो प्रशांत किशोर, आप ऐसे लोगों को मौका देते हो, चाहे वो नीतीश कुमार हो, चाहे वो चिराग पासवान हो, चाहे वो बीजेपी के लीडर हो, आप इस तरह के लोगों को मौका देते हो कि वो आपकी चाल चरित्र और चेहरे के ऊपर सवाल खड़े करके वो अपना रास्ता साफ करे। अभी उधर अलग बवाल चल रहा है पीके के बारे में, कल हमने एक विस्तृत वीडियो बनाया था कि कैसे बहुत बड़ी गलती कर चुके हैं पीके। ये उपचुनाव जो है लड़ना नहीं था, लेकिन ये अपने आप को दुनिया का सबसे बेहतरीन, सबसे तेज, सबसे अकलमंद चुनावी स्ट्रेटजिस्ट समझते हैं। तो खैर वो तो रिजल्ट के बाद मालूम चलेगा, लेकिन जिस तरह की खबरें राजनीति से आती है पटना से, वो वाकई शर्मनाक है।
चलिए, इस तमाम जानकारी के लिए और सटीक विश्लेषण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
बहरहाल Neeraj Kumar इससे पहले भी कई बार RJD और Tejashwi Yadav को लेकर कई खुलासे कर चुके हैं, जिसे लेकर कई बार राजनीतिक भूचाल भी आया। अब इस नए आरोप पर RJD कैसे अपना बचाव करती है ये तो वक्त बताएगा, लेकिन इतना तो तय है कि बिहार में एक बार फिर RJD और लालू परिवार को लेकर सियासत गर्मा चुकी है। वहीं मंगल पांडे अपने महकमे की गलती से मजाक का विषय बन गए हैं। इस खास शो में इतना ही। वीडियो की खबर कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कैपिटल टीवी को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।